ये बहुत चर्चा है सर कि वो तीस करोड़ की ज़मीन आपने जो है अपने समाज को समर्पित कर दी
हाँ। नहीं, हमारे समाज को नहीं, सर्व समाज सब कुछ है, महसूस ही किया, बहुत उससे मैं टेंशन में भी रहता हूँ, सोचता हूँ, लेकिन फिर भी कामकाज में लग जाता हूँ, चलता हूँ, फिर विचार करता हूँ भी अब अपने चाहे कितना ही सोचें, कुछ भी करें, अब वो वापस आने वाला है।
सर्व समाज को मतलब।
को क्या लगता है कि आने वाले समय में कौन कोई व्यक्ति है ऐसा जो कि सक्षम है Rajasthan की बागडोर अपने हाथ में लेने में?
और Rajasthan में जहाँ तक सवाल रहा, Sachin Pilot युवा भी है,
हम्म।
जी।
बहुत सक्रिय है और लोकप्रिय है।
कितने टाइम सर आप जेल में रहे होंगे?
तेरह चौदह दिन रहे, ऐसे कम ही रहे, ज़्यादा तो नहीं रहे, तो रहे थे दो एक हफ्ता रहे थे जेल में रहे, Barmer जेल।
कौन सी जेल में है आप? Barmer जेल।
पसंदीदा खाना क्या है सर आपका?
खाना तो बाजरे की रोटी और कड्डी
तो कभी हमारा मन हो बाजरे की रोटी और कढ़ी खाने का तो हम आपके पास आए।
खिलाएंगे आपको। हाँ बिल्कुल, हम आपको खिलाएंगे, आपको तो मैं खुद हाथ से बढ़ा के आपको खिला सकता हूँ। आठ के अंदर मेरे को राहुल जी खुद ने फ़ोन किया कि आपको चुनाव लड़ना है। अब राहुल जी फ़ोन किए तो राहुल जी की बात तो कैसे टाल सकते,
जी सर जी।
नेता है पार्टी के, हैं, नेता की बात तो टाल नहीं सकती, इसलिए नेता की बात को माना, चुनाव लड़ा।
पत्थर की चमक है न नगीने की चमक है, चेहरे पे सीना तान के जीने की चमक है।
पुरखों से विरासत में हमें कुछ ना मिला था, ये जो दिख रही है खून पसीने की चमक है। स्वयं श्रीवास्तव की ये पंक्तियां मानो Congress के इन्हीं वरिष्ठ नेता के लिए बनाई गई हों। जी हाँ, Congress के वरिष्ठ नेता Hemaram Choudhary जी हमारे साथ हैं। सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार जी।
नमस्कार सर। सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपका बचपन कैसे बीता, बचपन की क्या यादें हैं आप?
मैं बहुत छोटा था जब मेरे को स्कूल में दाखिला दिया गया, तो हमारे घर के नज़दीक स्कूल नहीं थी, पाँच छः किलोमीटर दूर पैदल स्कूल में पढ़ने के लिए मेरे को जाना पड़ता था। तो बचपन में पढ़ाई करने में मुझे बहुत दिक्कतें आई और मेरे माताजी का स्वर्गवास भी मैं सिक्स्थ क्लास में था उस समय हो गया था। तो फिर मैं बाहर दूर पढ़ा, फिर बाईतू और फिर बालोतरा, इस तरह से बचपन में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा। और वैसे हमारा परिवार भी बहुत साधारण परिवार था, आर्थिक दृष्टि से भी बहुत कमज़ोर था, लेकिन फिर भी मेरे पिताजी ने पढ़ाने के लिए पूरी इच्छा उनकी थी और उन्होंने मुझे स्कूल में भेजा और मैंने मेहनत करके लॉ ग्रेजुएशन किया। आखिर में लॉ ग्रेजुएशन के बाद में फिर वकालत शुरू की 1973 के अंदर और 80 तक वकालत की और उसके बाद में फिर विधानसभा का चुनाव लड़ा।
जी, तो कोई इस तरीके की कोई आपकी स्कूल की याद होगी, आप शैतानी भी करते हो पढ़ाई के साथ या फिर कहीं मित्रों के साथ कोई याद हो आपकी?
हाँ, स्कूल में तो बचपन तो बचपन ही होता है, उसमें थोड़ी बहुत तो शैतानी होती है। और स्कूल लाइफ में भी वैसे चुनाव वगैरह होते थे कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी जोधपुर यूनिवर्सिटी में पढ़ा था तो वहाँ भी मैंने चुनाव लड़ा था। थोड़ा बहुत राजनीति मेरा शुरू से रुचि था, पढ़ाई में भी था। तो इस प्रकार बचपन वैसे तो अच्छा बीता, लेकिन फिर वकालत कर ली।
जी।
उसके बाद में Barmer में वकालत 73 से लेकर 80 तक वकालत की।
बचपन अच्छा रहा, लेकिन परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होते हुए भी मेरे पिताजी ने मुझे पढ़ाया, जिसकी वजह से मैं आज यहाँ तक पहुँचा हूँ।
Gudamalani में ही आप पढ़े?
नहीं, Gudamalani नहीं, मैं मूल रूप से बाईतू का रहने वाला हूँ।
अच्छा।
मेरा बाईतू अभी विधानसभा क्षेत्र वहाँ का रहना, Gudamalani का मैं रहने वाला नहीं हूँ। लेकिन 1980 में जब विधानसभा के चुनाव हो रहे थे, उस समय 77 के अंदर Congress पूरे हिंदुस्तान में सत्ता से बाहर हो गई थी। उस समय Congress के अंदर जो बड़े बड़े दिग्गज नेता थे, वो Congress से, इंदिरा जी Congress से अलग हो गए, इंदिरा जी से अलग हो गए। मैं इंदिरा जी के साथ रहा और इंदिरा जी जिस समय जेल गई उस समय मैं जेल गया।
अच्छा।
हाँ, और फिर बाद में 80 में मेरे को Gudamalani से पार्टी ने चुनाव लड़ने के लिए आदेश दिया। मेरा Gudamalani से कोई संबंध नहीं था, जान पहचान भी नहीं थी, लेकिन पार्टी का आदेश था कि आपको Gudamalani से चुनाव लड़ना है। हालांकि मैंने मना किया था, मना करने के बावजूद भी पार्टी का आदेश था कि आप Gudamalani से चुनाव लड़ो। तब जाकर के मैंने एक गंगाराम चौधरी जो महान शख्सियत थी, किसानों की मसीहा थे एक तरह से, और उनके पिताजी भी जागीर जागीर टाइम में किसानों के लिए लड़ाई लड़े, वो भी वहाँ से एमएलए रहे, फिर गंगाराम जी भी वहाँ से एमएलए रहे। तो उनके सामने मुझे पार्टी ने चुनाव लड़ना का फैसला किया। बहुत कठिन था, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं जीतूंगा, लेकिन पार्टी का आदेश था इसलिए चुनाव तो लड़ना ही था। चुनाव लड़ा, फिर वहाँ की जनता ने मुझे जिता दिया, वो एक अलग बात है, लेकिन मुझे उसमें जीत की कतई उम्मीद नहीं थी।
तो सर ऐसी क्या कौन सी शख्सियत है राजनीति में जिसने आपको प्रेरित किया राजनीति में आने के लिए? या ऐसी कोई बात आपको याद हो कि हाँ वो बात आपको दिमाग में हो कि हाँ मुझे राजनीति में जाना है?
वहाँ वृद्धि चंद जैन थे जो Barmer से एमएलए थे, मैं उनके संपर्क में था। और फिर ये Congress का जब विभाजन हो गया तो वो हमारे साथ थे, फिर वो एमपी बन गए थे हमारे एमएलए बनने से पहले।
अच्छा।
जी।
फिर उसके बाद में Rajasthan लेवल पर परशुराम जी मदेरणा थे, वो हमारे राजनीतिक गुरु थे। तो फिर Gudamalani से टिकट दिया मेरे को, तो मैं यहाँ यहाँ जयपुर टिकट का मना करने के लिए आया परशुराम जी के पास।
अच्छा।
तब परशुराम जी ने कहा अब टिकट चेंज नहीं होगा, चुनाव आपको लड़ने पड़ेगा। परशुराम जी का पार्टी का आदेश था, तो आदेश की वजह से चुनाव लड़ा और फिर ये पहले बार ही सफलता मिल गई, तो फिर उसके बाद में आगे तो ये राजनीतिक सफर चलता रहा।
तो सर आप छह बार के विधायक रहे और कई बार आप कैबिनेट मंत्री भी बनने का आपको अवसर मिला, एक बार आप सीएलपी लीडर भी रहे, तो किस प्रकार से आपने मतलब ऐसा कोई आपका अनुभव हो कि तब से अब तक की राजनीति देखी है, तो राजनीति को भी जाहिर है कि आपने बदलते देखा है, तो तब की राजनीति और आज की राजनीति में कितना बदलाव आया?
1980 में पहला चुनाव लड़ा मैंने, उस दिन से लेके अब तक जो राजनीति में बहुत बदलाव आ गया।
उस समय जनता के बीच में हम जाते थे तो राजनेताओं की बहुत इज्जत होती थी और आज राजनेताओं की वो इज्जत भी नहीं है।
जी।
और उसमें चुनाव में कोई खर्चा लगता ही भी नहीं था। अब चुनाव में खर्चा भी बहुत लगता है और जनता भी नए नए लोगों को फिर मौका देने का मन बना लेती है। उस समय जो स्थापित नेता थे वो सात सात आठ आठ बार, गंगाराम जी आठ बार एमएलए रहे, तो चलते रहते थे। अब तो एक बार चुनाव जीत जाता है, उसके बाद दूसरी बार चुनाव जीतना बड़ा मुश्किल होता है। जनता बदलना चाहती है, संतुष्ट नहीं होती है जनप्रतिनिधि की सेवाओं से, इसलिए बहुत बदलाव आ गया है। वैसे मैंने विधायक के रूप में भी काम किया और राज्य मंत्री के रूप में भी काम किया, कैबिनेट मंत्री के रूप में भी काम किया, नेता प्रतिपक्ष के रूप में भी काम किया और सत्ता थी जब भारतीय जनता पार्टी की तो विपक्ष में भी मैं रहा और बीच में एक बार मैंने चुनाव नहीं भी लड़ा। तो इसलिए तरह से मुझे राजनीति का सब तरह का अनुभव है भाई, और हार भी मैंने देखी। एक बार Gudamalani से विधानसभा का चुनाव हारा और एक बार मेरे को जो महान शख्सियत गंगाराम जी चौधरी पहले Gudamalani से थे, उनके सामने चुनाव लड़ा है, फिर वो Barmer से आगे 85 में और वो Barmer से एमएलए बन गए। फिर 90 के अंदर मेरे को वापस गंगाराम जी के सामने फिर Barmer से चुनाव लड़ा दिया।
अच्छा।
तो वहाँ उस समय मैं जीत गया, लेकिन गंगाराम जी सामने उन्नीस सौ पिचासी के अंदर मैं हार गया था, गंगाराम जी जीत गए थे। तो इस तरह से एक बार Barmer से चुनाव हारा, एक बार Gudamalani से हारा, कुल आठ चुनाव लड़े, आठ में से छः चुनाव मैंने जीते और एक चुनाव लड़ा ही भी नहीं। वहाँ परशुराम जी मदेरना को चुनाव लड़ा, जिन्हें जिस मैंने कहा राजनीतिक गुरु थे मेरी, उनको मैंने खुद को चला करके ये कहा आप मेरे वहाँ से चुनाव लड़िए, जिससे कि आ, आपका सारा कामकाज मैं देख लूँ विधानसभा में, आप पूरा Rajasthan देखें। तो उन्होंने पूरे Rajasthan को देखा और Gudamalani का काम मैंने संभाला और उनको जीता करके भेजा।
अच्छा।
तो सर पहले कैसे आप, मतलब जैसे जब आप पहले जब चुनाव लड़ा होगा तो उस वक्त के जो प्रचार के तरीके थे और अब जो प्रचार के तरीके हैं उसमें क्या आपने बदलाव किया और आप क्या देखते हैं?
बहुत बदलाव है, सब कुछ बदलाव ही है। पहला जब मैंने चुनाव लड़ा तो मैंने जो नामांकन जब भरा उसमें कोई मेरे साथ नहीं था, सिर्फ प्रस्तावक और समर्थक, उनके साइन करा लिए और नामांकन पेश कर दिया, किसी को कुछ पता नहीं। अस्सी के चुनाव की बात कर रहे हैं। और अब तो नामांकन भरना होता है तो उसमें कितनी ज़्यादा लोगों को जुटाना पड़ता है, इकट्ठा करना पड़ता है, ये सारी अब आज आप देख रहे हैं। लेकिन वो समय तो एक अलग ही था, वो समय तो अब रहा नहीं।
हाँ।
अब जैसा समय है उसके हिसाब से अब चुनाव उसके बाद में जितने लड़े उसके हिसाब से लड़ना पड़ता है, लड़े तो बहुत बदलाव हो चुका है।
आपको लगता है कि पहले लोग डेमोक्रेटिकली समझते नहीं थे, अब ज़्यादा समझने लग गए हैं, या ये सिर्फ एक?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, समझते तो उस समय थे, पर उस समय हम अगर गांव में जाते तो गांव के मोजीज आदमी होते, चार पांच आदमी होते, उनसे मिल लेते, उनसे बात कर लेते, वो आगे लोगों को बता देते, तो उनके कहने से लोग हमें वोट दे देते। अब तो हर आदमी से सीधा संपर्क करना पड़ता है,
जी।
बिल्कुल।
कहने से वोट देना अब बड़ा मुश्किल हो गया, लेना वोट बड़ा मुश्किल है। तो सारा बदलाव ही बदलाव आ गया। अब तो एक परिवार में से अलग अलग दो तीन पार्टियां से अलग अलग वोट जाते हैं, और पहले तो एक परिवार में गांव में एक आदमी ने कह दिया मुखिया ने, तो उस गांव के वोट उसी को मिलते थे।
जी।
हाँ, तो सारा बदलाव ही है।
जी। तो सर आप इतनी बार आपने बताया कि राज्य मंत्री भी रहे, कैबिनेट मंत्री भी रहे, तो एक मंत्री के रूप में और एक जनप्रतिनिधि के रूप में आपके क्या अनुभव हैं?
विधायक के रूप में तो विधानसभा क्षेत्र तक ही जिम्मेदारी होती है,
जी।
जी।
तो बहुत सीमित जिम्मेदारी होने की वजह से उस जिम्मेदारी को निभाना निभाने में आसानी रहती है। और जब Rajasthan पूरे की जिम्मेदारी मंत्री के रूप में, चाहे राज्य मंत्री के रूप में, नेता प्रतिपक्ष के रूप में जब मिलती है, तो पूरे Rajasthan के जिम्मेदारी आ जाती है और जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है, तो उस हिसाब से काम करना पड़ता है।
जी।
जब मैं नेता प्रतिपक्ष था तो पूरे Rajasthan के 200 विधानसभा क्षेत्रों में टिकटों का जहाँ फैसला होता था, CEC central election committee Sonia ji की अध्यक्षता में मीटिंग होती थी, उसमें जितनी भी मीटिंग होती तो उसमें मुझे उपस्थित रहना पड़ता था। 200 विधानसभा के बारे में भी अपनी राय देनी होती थी, तो उस राय तभी दे पाता था जब मतलब पूरे 200 विधानसभा क्षेत्रों की मेरे पास जानकारी हो, कौन उम्मीदवार जीतने लायक है, कौन लायक नहीं है, निष्पक्ष जानकारी उनके सामने, सोनिया जी के सामने रखना, ये मौका भी मुझे मिला, तो मैंने प्रयास किया और उस समय हमारी सरकार बनी और Barmer जिले में 7 विधानसभा सीटें थी, 7 में से 6 सीटें Congress की आई।
जी। अच्छा।
अच्छा।
और उस समय मैं बायतू विधानसभा क्षेत्र का रहने वाला हूँ और बायतू विधानसभा क्षेत्र में उस समय नई बनी थी पहली बार, तो मैं बायतू से चुनाव लड़ता, बहुत आसानी से जीत जाता,
जी।
हम्म।
मुझे कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन हमारे एक दूसरे साथी वो बायतू के लिए अड़ गए और यहाँ तक कि अगर आपने बायतू से मेरे को चुनाव नहीं लड़ाया तो फिर मैं मेरे हिसाब से चलूँगा।
अच्छा।
हाँ।
तो फिर मजबूरन उनको बायतू से चुनाव लड़ाना पड़ा और मेरे को फिर वापस Gudamalani से ही चुनाव लड़ना पड़ा। हालांकि मेरा उस समय भी 2008 की बात है, ये Gudamalani से चुनाव जीतना बड़ा मुश्किल था, मेरे खुद को ही लग रहा था कि मैं शायद जीत पाऊँ, लेकिन फिर भी जीत गया वो अलग बात है। पर मैंने रिस्क ली, रिस्क इसलिए ली पार्टी के हित में। जो उम्मीदवार बायतू से चुनाव लड़ना चाहते थे वो पहले एमपी रहे हुए थे,
जी।
हम्म।
तो वो एमपी थे, तो अब अगर मान लो उनको टिकट नहीं देंगे वो नाराज़ हो जाएंगे तो हमारा नुकसान हो सकता है। और नुकसान हुआ तो Barmer की सीटें अगर चली गई तो फिर मेरे को ये मानेंगे कि भाई ये अपने ज़िले में ही कुछ नहीं कर सका तो पूरे Rajasthan में किया इसने, उसको कौन मानेगा।
बिल्कुल सही बात।
सही बात।
तो ये सोच करके मैंने पूरी रिस्क ली, लेकिन रिस्क पार पड़ गई, वो अलग बात है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो तो कभी ऐसा हुआ हो कि जैसे आपने बताया कि सीईसी में आपको हमेशा मीटिंग का पार्ट रहना पड़ता था, कभी आपने किसी और सीट पर Barmer के बाहर कोई पैरवी की हो किसी युवा नेता की, या फिर कोई और आपको लगा हो कि नहीं इसमें मैं भविष्य देखता हूँ Rajasthan में या फिर Congress की राजनीति का, तो उस तरह की आपने पैरवी की और वो फिर मानी भी गई हो, ऐसी कोई?
तो हाँ सर।
नहीं मानेगी। सीईसी में मैंने जो भी बात रखी, जो भी, और उन सारी बातों को माना, जिसके लिए मैंने पैरवी की, उन्होंने सौ परसेंट माना। सोनिया जी ने, सीईसी ने, कोई कहीं एक भी सीट में मेरे को ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मेरी राय को दरकिनार किया गया हो या मान मानी नहीं गई।
जी जी सर।
हमारे प्रदेश अध्यक्ष थे सीपी जोशी, तो वो भी मतलब हमारे आपस में कोई विवाद नहीं था, मिल बैठ करके हम राय देते थे।
तो सर ऐस, ये बात बहुत प्रचलित है कि आपके यहाँ पर जब आपका जो भी गवर्नमेंट का बंगला होता था वहाँ पर लोग आते थे और बच्चे रहते भी थे वहाँ पर, वो क्या किस्सा है सर, थोड़ा आप बताएंगे उसके बारे में?
मैं उन्नीस सौ अस्सी में पहली बार एमएलए बना। मेरे को ये अभी नई विधानसभा इसके पास में विधायक नगर है, यहाँ मेरे को मिला था मकान। तो मैं यहाँ अकेला रहता था। मेरे परिवार को मैं कभी जयपुर लाया नहीं, मेरे मिसेज वगैरह Barmer ही रहते थे, न बच्चों को लाया। तो यहाँ मैं जब भी आता तो मैं, मेरे को एक खाट की ज़रूरत होती, मुझे मिल जाती। बाकी जो कमरे थे उसमें बच्चे रह करके पढ़ते थे।
हम्म।
जी।
अच्छा, तो आपकी विधानसभा से आते थे बच्चे या पूरे Barmer से?
कहीं से भी, विधानसभा के थे, कहीं से भी।
अच्छा, कहीं से भी?
एक संगाराम जी जांगिड़, एस आर जांगिड़ करके हैं, जो डीजीपी से रिटायर हुए हैं तमिलनाडु से, वो आईपीएस बने हैं।
जी।
हाँ, और वो मेरे मकान में रहते थे, तो मतलब वो फर्स्ट अटेम्प्ट में आईपीएस बन गए।
बहुत अच्छी।
तो पढ़ाई करने वाले सैकड़ों बच्चे थे और ईश्वर की कृपा से, उनकी मेहनत की वजह से वो सब अच्छे नौकरी में लग गए।
जी।
तो आते होंगे सर अभी भी आपके पास?
आते हैं, बहुत आज भी मानते हैं। और अगर मैं मान लो उस मकान को उसमें किसी को नहीं रहने देता और मेरे और तो परिवार का कोई सदस्य था नहीं,
जी।
जी।
तो मकान तो खाली रहता, तो उससे किसको क्या फ़ायदा होता? नहीं तो रहे तो कितने बच्चों को फ़ायदा हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
सही बात।
ये बात मेरे उन्नीस सौ अस्सी में एमएलए बना, तब से यहाँ फिर ये मेरे दिमाग में आई कि इतने बच्चे यहाँ रह करके पढ़े हैं किए हैं, तो अब आगे भी मुझे इसके लिए कुछ करना चाहिए। ये सोच करके मैंने Barmer के अंदर भी एक छात्रावास बनाया।
जी।
जी।
मेरे बच्चे का स्वर्गवास हो गया उसके नाम से।
उसमें 200 बच्चों की रहने की कैपेसिटी है। उसके अलावा लाइब्रेरी हॉल है, कम्युनिटी हॉल है, उसके अलावा भी हॉल है, डाइनिंग हॉल है, किचन है, मतलब सारी सुविधाएं हैं। मॉल।
ये बहुत चर्चा है सर कि वो तीस करोड़ की ज़मीन आपने जो है अपने समाज को समर्पित कर दी और
हाँ नहीं, हमारे समाज को नहीं, सर्व समाज को।
सर्व समाज को मतलब।
वो ज़मीन मेरे पहले की खरीदी हुई थी, दस हज़ार रुपये में खरीदी हुई थी कुछ टाइम, अब उन्नीस सौ अस्सी में मैंने खरीदी थी, एम एल ए बना उस टाइम की बात है।
हम्म हम्म।
तो अब उसकी वैल्यू इतनी बढ़ गई कि वहाँ ज़मीन मिलती भी नहीं और बहुत वैल्यू हो गई।
राइट सर।
फिर भी मैंने समझा कुछ करना चाहिए मुझे, तो ये सोच करके ज़मीन तो मैंने दी, ज़मीन के अंदर जो भव्य इमारत बनी है वो मेरे बेटी और जमाई ने पैसा लगाया पूरा, मेरा उसमें एक रुपया भी नहीं लगा।
जी।
अच्छा। और आज उसमें दो सौ बच्चे रह रहे हैं और अच्छी हम कोशिश कर रहे हैं उनको अच्छी शिक्षा मिले, कोचिंग की भी व्यवस्था कर रहे हैं, सारी व्यवस्था कर रहे हैं।
तो क्या आपके लड़के को क्या हुआ था सर?
कैंसर हो गया था, इस वजह से कोशिश तो खूब की, लेकिन विधि की विधाता के आगे तो सबको हारना पड़ता है।
राइट।
इस वजह से उसको तो मैं नहीं बचा सका, लेकिन उसके नाम से मैं कुछ करूं ये सोच करके मैंने ये काम किया।
राइट।
सर हालांकि ये थोड़ा सा मतलब इमोशनल मुद्दा है और काफ़ी जगह पर आपको देखा भी गया, सुना भी हमने इस बात के बारे में बात करते हुए, पर अगर आप चाहें तो मतलब एक जो बेटा होता है भारतीय संस्कृति में, और ख़ासकर अगर एक बेटा हो तो वो माता-पिता की एक तरीके से अ, बुढ़ापे का सहारा भी बनता है। तो आपको कभी ऐसा लगता है कि
होता है, बुढ़ापे का सारा है, सब कुछ है, महसूस ही किया बहुत, उससे मैं टेंशन में भी रहता हूँ, सोचता हूँ, लेकिन फिर भी कामकाज में लग जाता हूँ, चलता हूँ, फिर विचार करता हूँ भी अब अपने चाहे कितना ही सोचें कुछ भी करें, अब वो वापस आने वाला नहीं। ये सोच करके मैंने कहा अपना शेष जीवन में जनता की जितनी हो सके सेवा करो, पहले की फिर करो। वो तो हम करते हैं राजनीति में रहते हुए, राजनीति के रूप में, लेकिन उसके अलावा मैंने कहा कुछ करो, तब जा कर के ये ना किया। और जहाँ तक है बेटा का सवाल, तो बेटा एक था, एक बेटी है, लेकिन बेटी ने बेटे से भी आगे बढ़ करके जो ये काम किया है,
कितनी अच्छी बात। जी।
इतना कोई कर नहीं सकता।
सर मतलब खैर वापस आते हैं पब्लिक लाइफ की बात पे, तो आपने हमने पढ़ा कि आपकी जो धर्मपत्नी है वो भी वहाँ से पंचायत सरपंच रही और तीस साल तक मेरा ख्याल है कि वो निर्विरोध सरपंच चुनी जाती रही हैं वहाँ से। तो कैसे इतना प्यार वहाँ पर मिलता है? ये आपका मतलब जो राजनीतिक जीवन का हासिल है या फिर ये उनकी खुद की आप मानते हैं कि?
ये उन्नीस सौ पंचानवे में जब पंचायत राज में महिलाओं का आरक्षण हुआ पहली बार, उस समय हमारे पंचायत में पंचायत के सभी लोगों ने सर्वसम्मति से तय किया कि भाई मेरी मिसेज को सरपंच का फॉर्म भरा जाए। तो उन्होंने केवल फॉर्म भरा और निर्विरोध चुनाव हुआ। उस 95 से लेकर छः बार कंटिन्यूस, पांच बार बाईतू भीमजी जो पंचायत थी, अब उसमें से एक मेरे बच्चे के नाम से वीरेंद्र नगर ग्राम पंचायत बनी, उसमें भी वो निर्विरोध हुई है पांच बार, उसमें एक बार इसमें, मतलब कंटिन्यूस छः बार वो निर्विरोध सरपंच बनी है। तो ये तो गांव वालों का प्रेम है, वो बनाते हैं, बाकी हम तो कभी कहते नहीं, वो कहते हैं तो फॉर्म भरना पड़ता सिर्फ।
तो सर अब क्या देखते हैं आप आपकी सोशल लाइफ में भूमिका और जो आपके क्षेत्र के युवा होंगे या प्रदेश के युवा होंगे उनके बारे में आपके क्या विचार हैं सर, क्या सोचते हैं?
प्रदेश के युवा आज का देश का भविष्य है आज के समय में,
जी।
जी सर।
और उनके भविष्य की तरफ ध्यान देना ये अब हमारा फर्ज बनता है।
जी सर।
अब हमारी उम्र हो गई है तो युवाओं को आगे लाया जाए, उनको मौका दिया है हर क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में, दूसरे क्षेत्र में। आखिर आने वाले समय में देश को संभालना तो उन्हीं को है, उनको मौका दी।
जी सर।
ये सोच करके मैंने तो पहले भी सोचा, आठ का जैसे मैंने कहा चुनाव, फिर यहाँ नहीं तो Gudamalani नहीं लड़ना पड़ा, पार्टी का आदेश लड़ा। तेरह का चुनाव मैं कतई नहीं लड़ना चाहता था, पार्टी का आदेश है फिर लड़ा। अठारह का भी नहीं लड़ना चाहता था, उसके बावजूद भी लड़ा। और इस बार तो मैं चुनाव लड़ना ही नहीं चाहता। तो इस प्रकार इतने लंबे समय तक मैंने कहा, और अगर हम ही हम लड़ते रहेंगे हमेशा हमेशा चुनाव, तो नए आदमी को युवाओं की बात करते हो तो ये तो फिजूल है। फिर ये तो कथनी और करनी में अंतर हो गया। हम बात तो युवाओं करें, युवाओं को कब मौका मिलेगा? आज मैं छिहत्तर साल की उम्र का हो गया, फिर भी मैं कहूँ मैं ही चुनाव लड़ूंगा तो फिर युवाओं को कब मालूम है। इसलिए हम लोगों को स्वयं आगे आकर के युवाओं को मौका देने की बात करनी चाहिए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
सर, Rajasthan में आपने युवाओं की बात की और ये बात सही भी है कि नेक्स्ट लाइन ऑफ लीडरशिप हम बनाएंगे तो ही एक तरीके से हमारा जो भविष्य है वो सुनहरा होगा। तो Rajasthan के अगर परिप्रेक्ष्य में इस बात को देखें तो आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में कौन कोई व्यक्ति है ऐसा जो कि सक्षम है Rajasthan की बागडोर अपने हाथ में लेने में, ताकि अपना भी Rajasthan जो है वो एक अग्रणी देश के राज्यों में आए?
नेक्स्ट नए लोगों को तो लाना ही पड़ेगा राजनीति। हमारी उम्र हो गई है, आज हम जो भी राजनीति में अस्सी से जो राजनीति में आप समझो उनकी उस समय भी उम्र होगी, और अब तो उम्र हो गई जो सत्तर पार हो गए, और फिर चुनाव लड़ेंगे फिर आगे पिचहत्तर छिहत्तर अस्सी के पार हो जाएंगे, तो फिर लड़ते ही जाएंगे।
जी जी
नए लोग नए लोगों को मौका देना है जहाँ तक। और Rajasthan में जहाँ तक सवाल रहा, Sachin Pilot युवा भी है,
हम्म।
जी।
बहुत सक्रिय है और लोकप्रिय है, बहुत डायनेमिक है, बहुत इंटेलिजेंट है, तो उसको मौका देना चाहिए और लोग तो उसको चाहते हैं।
जी सर, जी सर, जी।
जी। सर, कोई ऐसी बात, आपने Sachin Pilot जी का जिक्र किया तो बहुत सारे युवा राजनीति में मेहनत करते हैं, Sachin Pilot जी भी हैं और काफ़ी उनका भी अब तो लंबा करियर रहा है। कोई ऐसी बात जो आपको याद आती हो जो Sachin Pilot, क्योंकि युवा देख रहे होंगे तो उन्हें भी अपनी सीख लेनी है कि राजनीति में किस तरह का व्यक्तित्व रखें या फिर किस नेता से प्रेरणा लें, तो उनके बारे में कोई ऐसी चीज़ जो आपको खास पसंद हो या उनकी कोई ऐसी बात जो कि युवाओं को सीखनी चाहिए बाकी हो?
योग सिंह से आप, मैंने Sachin Pilot जी के बारे में की, जो उनमें धैर्य मैंने देखा वो बुजुर्गों में भी नहीं है। युवाओं में तो धैर्य कम होता है वैसे भी, लेकिन बुजुर्गों में धैर्य होता है। बुजुर्गों में भी वो धैर्य नहीं, जो धैर्य मैंने उनमें देखा, वो बराबर पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनकी काम करने की क्षमता है। वो जहाँ भी जाते हैं जनता उमड़ पड़ती है उनको सुनने के लिए, देखने के लिए। ये तो आप सब देख रहे हैं, मेरे कहने का सवाल नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी जी सर, जी।
और जहाँ तक आपने पूछा कि Rajasthan में भविष्य की बात कही, तो भविष्य में तो मैं तो पार्टी के अंदर उनके हिसाब का दूसरा भी कोई तैयार हुआ नहीं है, और होना चाहिए, करना चाहिए हम लोगों को खुद को।
राइट।
अगर हम नया आदमी तैयार नहीं करेंगे तो हमारी तो एक उम्र है, कभी भी जा सकते हैं।
सही बात है सर, बिल्कुल। सर हमारा जो ये, ये जो चैनल है इसमें हम लोग जनरली बात करते हैं पर्सनल लाइफ की, राजनीतिक जो चर्चा है उसको करते हैं। कोई ऐसा कोई किस्सा है सर कमाल का, कोई किस्सा है आपका जो कि आप सोचते हैं कि आपने कभी की नहीं हो राजनीतिक में या पर्सनल लाइफ में, कोई ऐसा किस्सा जो आपको याद आता हो, कोई, कोई भी किस्सा ऐसा कोई जो आपको याद आता हो सर?
नहीं, किस्से के बाद मैं तो राजनीति में, मैंने कहा नहीं, अस्सी में चुनाव लड़ाया, टिकट मिला, आप अब मानते हो,
हाँ सर।
जी।
मैंने मना किया फिर भी चुनाव लड़ना पड़ा। फिर मेरे को 85 में Gudamalani से टिकट दिया चुनाव, फिर Barmer से टिकट दिया, Barmer से चुनाव लड़ रहा।
Right sir.
और उसके बाद में फिर मैंने एक बार मदेरणा जी को चुनाव लड़ाया, मैंने खुद ने चुनाव लड़ा नहीं। तो इस प्रकार राजनीति में भी मैंने कई उतार चढ़ाव देखे और कई लोगों से मेरा संपर्क रहा, और जिसको भी कहा, जिसके साथ भी रहा, मैं जब नेता प्रतिपक्ष था, टिकटों के बंटवारे की बात थी, टिकट जारी करने की, तो मैंने ये नहीं देखा कि इसको टिकट देंगे और जीत जाएगा, उसके बाद में ये किसके साथ रहेगा, किसको मुख्यमंत्री के लिए ये वोटिंग करेगा, ये चीज़ मैंने देखनी नहीं, नहीं देखी।
Ji sir. राइट. जी जी।
क्योंकि आजकल ये बहुत होता है, जिसको मुख्यमंत्री बनना होता है वो उसी एंगल से सोचता है, उस एंगल से टिकटों की सिफारिश करता है। मैं मुख्यमंत्री का कभी दावेदार नहीं।
हम्म।
मैंने, मैंने कहा एमएलए के लिए टिकट का मैंने कभी दावेदारी पेश नहीं की, मंत्री पद के लिए दावेदारी पेश नहीं की, नेता प्रतिपक्ष की मैंने दावेदारी पेश नहीं की।
जी सर।
पार्टी का आदेश, पार्टी सुना, मैंने खुद ने नेता प्रतिपक्ष बना दिया चुनाव से थोड़ा पहले ही, तो उसको जिम्मेदारी को निभाया। जो भी पार्टी ने जिम्मेदारी दी उस जिम्मेदारी को ठीक से निभाया। तो जीवन में कई तरह की बातें हैं, कई तरह के उतार चढ़ाव आते हैं, लेकिन उससे हतोत्साहित नहीं हुआ और आज दिन तक काम करने की कोशिश की। मेरे लिए तो जो दुखद घटना जो मेरे परिवार में हुई, उससे ज़्यादा तो कोई नहीं, उसको भी मैंने झेला है। तो ये राजनीति में तो छोटी मोटी बातें इसके तो मैं कोई मेरे टेंशन होता ही नहीं उसका।
जी।
सर आपने मुख्यतः दो सवाल हैं। आपने कहा कि Sachin Pilot जी आपको लगते हैं कि आगे एक भविष्य सुनहरा हो सकते हैं Rajasthan में, और दूसरा आपने कहा कि अब आगे आपकी चुनाव लड़ने की इच्छा नहीं है, तो क्या कोई पॉसिबिलिटी इस तरह की होगी Sachin Pilot जी आपसे आग्रह करें तो आप रिकंसिडर करेंगे? और दूसरा यह है कि अगर आप फिर भी डिसाइड करते हैं कि आपको नहीं लड़ना, तो आगे पब्लिक लाइफ में आपकी भूमिका क्या रहेगी?
मैंने आठ का चुनाव भी मैं नेता प्रतिपक्ष था, उस समय भी मैंने कहा भाई तू से मेरे टिकट वाली नहीं बैठ रही थी, मैंने कहा गुड़ा से भी किसी और को लड़ा दो, पर कहा नहीं आप नेता प्रतिपक्ष हो इसलिए चुनाव नहीं लड़ोगे तो गलत मैसेज जाएगा, इसलिए आपको चुनाव लड़ना। उस हिसाब से चुनाव लड़ा। हमारे जो मुकुल वासनिक थे, हमारे प्रभारी थे Rajasthan के जनरल सेक्रेटरी प्रभारी, तो चुनाव लड़ा।
अच्छा।
उस समय भी उन्होंने कहा लड़ना है, बाकी मैंने उस समय कहा, मैंने कहा चुनाव मैं नहीं लड़ूँ ठीक है,
जी।
हम्म, हम्म।
Rajasthan में घूमूंगा फिर ही रहूँगा, पर उन्होंने कहा नहीं आपको तो लड़ना ही है। फिर आठ के अंदर चुनाव लड़ने की मेरी इच्छा नहीं थी। आठ के अंदर मेरे को राहुल जी खुद ने फ़ोन किया कि आपको चुनाव लड़ना है। अब राहुल जी फ़ोन किए तो राहुल जी की बात तो कैसे टाल सकते,
जी सर, जी।
जी।
नेता है पार्टी के, हैं, नेता की बात तो टाल नहीं सकती, इसलिए नेता की बात को माना, चुनाव लड़ा। और सचिन जी की आप बात कह रहे हैं तो पिछली बार भी चुनाव नहीं लड़ता मैं। सचिन जी मेरे घर चार बार आए, एक बार नहीं आए, चार बार, और आके बैठ गए कि चुनाव लड़ना है। हाँ, और मैं जयपुर आना मैंने बंद कर दिया था। फिर उन्होंने कहा नहीं जयपुर चलना पड़ेगा, और मेरे को जयपुर ले गए आए, और उनके यहाँ खाना था। उस दिन Rajasthan की एक कमेटी बनी थी, पहले मुख्यमंत्री जी अशोक जी के यहाँ खाना था, उस समय मैं आया नहीं था, फिर सचिन जी का खाना था उस समय नोटबंदी उस दिन का ही मामला है, हम जिस दिन नोटबंदी सचिन जी के यहाँ खाना था, मैं पहली बार जयपुर आया चुनाव के बाद।
अच्छा।
अच्छा।
कि मैं कभी और जो चुनाव तेरह का चुनाव लड़ा मैं हार गया था, तो जिस दिन रिजल्ट आया ना उसके दूसरे दिन मैंने बंगला खाली कर दिया।
अच्छा।
अच्छा।
दूसरे दिन यहाँ आकर के बंगला खाली कर दिया मैंने, कभी अपने अब नहीं रहना है।
जी।
जी, जी, जी।
तो मे-, मेरी इच्छा कोई राजनीति, ये राजनीति में क्यों आते हैं मेरे समझ में नहीं आता। मैं खुद भी अब हैरान हूँ और मुझे इस राजनीति से अब वो भंग हो गया, मन उठ गया इससे। अब जिस प्रकार की राजनीति देख रहे हैं ना लोग, जिस प्रकार की राजनीति में क्या सोच के आते हैं पता नहीं। मैं तो ये सोच के आया कि अभी लोगों के कुछ काम होंगे, बिना पद के आप कुछ करना भी चाहें तो कुछ कर नहीं पाते, इसलिए पद सेवा का एक माध्यम है।
जी।
बिल्कुल।
ये सो के पद होगा तो सेवा करेंगे, एमएलए होगा तो सेवा करेंगे, मंत्री होगा तो और ज़्यादा सेवा करेंगे, जितनी ज़्यादा जिम्मेदारी होगी तो ज़्यादा काम कर पाएंगे।
जी।
जी, जी, बिल्कुल।
तो वो सब कर लिया।
लेकिन अब इसको राजनीति भी आजकल मेरे को तो यूँ लगता है व्यवसाय सा काम हो गया है, अपना कोई व्यवस्था करना नहीं, फिर इसमें क्यों अब ज़्यादा दूसरे लोगों को मौका दो, क्यों हमेशा इसमें आप ही लगे रहो।
हम्म।
ये सोचकर मैंने मानस पूरा पक्का मानस बना लिया कि अब अपने को चुनाव नहीं लड़ना।
जी।
जी,
अब आगे भूमिका सर, अगर आप चुनाव नहीं लड़ते तो अब आगे आपकी सामाजिक जीवन में भूमिका क्या रहेगी?
सामाजिक जीवन मैंने वो Barmer में छात्रावास बनाया है वीरेंद्र धाम, उसको देखेंगे, चलाएंगे, अच्छा चलाएंगे। उसको खाली बिल्डिंग से तो कुछ होना नहीं,
जी।
जी बिल्कुल।
उसमें पढ़ करके बच्चे निकले, जैसा मैंने कहा मेरा यहाँ आवास था तो उसमें पढ़ करके इतने बच्चे निकले तो उनका भविष्य सुधरा और मुझे भी संतुष्टि हुई।
जी सर।
तो इसी प्रकार से आगे सेवा करते रहेंगे जब तक तो शरीर काम कर रहा है करते रहेंगे। राजनीति में रह करके नहीं, बिना राजनीति में। अब मैं राजनीति में अस्सी से कितने इतने वर्षों से हूँ, लेकिन मैं नहीं कर पाया। और ये मेरे जमाई ने बेटी ने राजनीति में वो है ही नहीं, लेकिन फिर भी उन्होंने इतना बड़ा ये काम किया जो कोई कर नहीं सकता।
सही बात है।
ज़मीन तो थी लेकिन ज़मीन का क्या करें, उस पर बिल्डिंग बनी तब जा कर के ये काम आज पब्लिक को फ़ायदा मिल रहा है ना, उसका काम हुआ है।
तो सर आपने तो इंदिरा गांधी जी को भी देखा, Rajiv Gandhi जी को भी देखा, और अब आप आगे भी लोगों की जो Congress के लीडर्स हैं उनको आप देख रहे हैं। तो क्या आपको सर लगता है कि अब जो जिस तरह से राहुल जी लोगों से जाके मिल रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा अभी उन्होंने की थी, आपने भी भारत जोड़ो यात्रा अटेंड की थी, आपको क्या लगता है सर कि लोगों से संपर्क कैसे करना चाहिए अब Congress को, किस तरह से लोगों से जुड़ना चाहिए, संपर्क करना चाहिए, क्या तरीका अपनाना चाहिए अब?
ये राहुल जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा शुरू की, ये बहुत अच्छी सोच है, पब्लिक इसको पसंद कर रही है।
जी सर।
जी।
और ये Rajasthan में झालावाड़ में प्रवेश किया, Rajasthan में इस यात्रा ने, उस दिन से लेकर के आखिर अलवर तक, लास्ट हरियाणा बॉर्डर तक मैं हमेशा साथ ही रहा
जी।
अच्छा।
पूरे एरिया में। तो बहुत अच्छी यात्रा रही, लोगों से मिलना हुआ, कई नई नई चीज़ें उनको सीखने को मिली, लोगों से मिलना करना जुड़ना, बहुत ही सफल यात्रा रही।
जी।
जी सर। तो आपको लगता है ये और भारत जोड़ो 2.0 की बात हो रही तो होनी चाहिए?
तो ये तो लोगों के बीच में जाओ, मिलो, जुड़ो, तभी जाकर लोगों को पता लगा लोग क्या चाहते हैं, लोगों की क्या समस्याएं हैं, लोग किस बात को लेकर के दुखी है। बिना लोगों को मिले में घर में बंद रहोगे तो क्या पता पड़ेगा, घर में तो कुछ चीज़ का मालूम पड़ता नहीं है। लोगों के बीच में जाने से ही लो, लोगों की बात आप समझ सकते हैं। तो ये राहुल जी ने जो समझने का प्रयास किया, ये बहुत अच्छा प्रयास है और इसका Congress पार्टी को बहुत फायदा हुआ, बहुत मजबूती मिलेगी इससे।
जी। तो सर Rahul Gandhi का आपने पहले भी जिक्र किया कि 2008 में उन्होंने आपको फ़ोन करके और चुनाव लड़ने के लिए मना, तेरह में, और अभी भी जो भारत जोड़ो यात्रा से एक लोगों में एक उत्साह का जो भाव है वो पैदा हुआ है फिर से एक बार, तो कभी कोई Rahul Gandhi जी के बारे में कोई किस्सा आपको याद है, कोई बात जब फोन किया हो तब आपको बोली हो, या भारत जोड़ो यात्रा के दौरान चलते समय कोई बात?
तेरह में, दो हज़ार तेरह में राहुल जी अभी Barmer आए थे बीच में एक बार, गडर दौड़ा था राहुल जी का, पाँच छः घंटे तक हम साथ रहे। उसमें एक ही गाड़ी में थे, मैं भी था, Sachin Pilot गाड़ी चला रहे थे, आगे राहुल जी बैठे थे, पीछे मैं और हरीश जी चौधरी बैठे थे। उस समय हमारे बीच में राहुल जी ने मेरे बारे में वकालत के टाइम में पूछे था कि आपके वकालत कैसे चलती थी, कैसे क्या किस्से थे वकालत के टाइम।
जी।
अच्छा।
तो फिर मैंने उनको बताया था, मैंने मेरे सेवेंटी थ्री में ही मैंने वकालत ज्यों ही शुरू की, उस समय Rajasthan के Rajasthan सीलिंग एक्ट लागू हुआ था पहली बार, वो मतलब तिहत्तर में ही कानून पास हुआ और तिहत्तर में ही मैंने वकालत शुरू की। तो वो सबके लिए नया था, पुराने वकील हो चाहे नहीं कोई कानून तो अब पास हुआ है,
जी।
जी।
पुराना कानून तो, तो उनको उसका अनुभव की अलग बात है, तो अनुभव वाले चाहे हम नए वकील सबके लिए बराबर थे। और उसमें मेरे पास हजारों की तादाद में किसान लोग आए, नोटिस लेकर के, जो सीलिंग के नोटिस उनके पास गए, वो मेरे पास है। और उनको फिर मैंने के पूरे सीलिंग एक्ट को एक तरह से बिल्कुल समझ लिया था और समझ करके वो मैंने उनके सारे जो केसेस थे उसमें सब में उसको सफलता ला दी, किसी की ज़मीन जाने नहीं दी।
जी।
अच्छा।
क्यों उसको पूरी तरह से उसमें कई तरह की चीज़ें थी, उसको प्रूव करना पड़ता था, वो प्रूव करने से ही वो ज़मीन उस, उनकी बचती थी।
जी।
तो इसलिए राहुल जी के साथ में हम गडरा रोड तक Barmer से गए और फिर वापस गडरा रोड से Barmer तक एरोड्रम तक आए।
जी।
जी। कोई आपको आपके जो वकालत जब आप कर रहे थे तो कोई ऐसे हैं लोग जो आपके साथ राजनीति में आ गए हों और उन्होंने राजनीति आगे की हो, कोई याद है ऐसा कोई आए हैं लोग आज साथ?
हम अमराराम जी थे बालोतरा में चौधरी, वो वकालत करते थे, वो भी अस्सी में मेरे साथ एमएलए बने थे। मैं और अमराराम जी दोनों ही। अस्सी में तो हम Barmer में जो एमएलए बने सब नए नए ही बने।
जी।
अच्छा।
मैंने कहा ना अस्सी में पुराने लोग तो उधर रह गए, Congress इंदिरा जी ने जो बनाई आई उसमें थे नहीं।
हुआ उसकी इमरजेंसी के बाद।
हाँ तो हाँ इमरजेंसी के बाद सब नए लोग ही आए।
हाँ हाँ।
वो तो सेवेंटी सेवन जब इंदिरा जी हार गई तो उनको जेल में डाल दिया था, भी जेल गए थे,
अच्छा। कितने टाइम सर आप जेल में रहे होंगे उस?
जी।
तेरह चौदह दिन रहे, ऐसे कम ही रहे, ज़्यादा तो नहीं रहे, रहे थे दो एक हफ्ता रहे मेरे ख्याल। हाँ एग्जैक्ट तो है ना, जेल में रहे, Barmer जेल।
कौन सी जेल में है आप? Barmer जेल में। अच्छा।
Barmer जेल में रहे। Barmer जेल में भजन करते थे और हमारे वो थे, मैं एक तो था नहीं, बहुत सारे लोग थे, तो हमारे वहाँ बड़ा यूँ तेरह चौदह दिन निकले, हमको पता ही नहीं लगा।
अच्छा।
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 Congress के बारे में गोष्ठियाँ करते, दूसरा करते सब।
तो सर, आपका इतना लंबा अनुभव रहा और आज जो भारत के राजनीतिक हालात हैं, आपने इमरजेंसी भी देखी है और उसके बाद इतने लंबे दौर की राजनीति देख ली। आज के जो राजनीतिक हालात हैं, पिछले नौ साल से जिस प्रकार की राजनीति चल रही है, उसके बारे में आपके क्या ख्याल हैं? राहुल जी जैसे कि लगातार कह रहे हैं कि देश में एक तरीके से लोकतंत्र खत्म हो गया है, तो उस पर आपके विचार क्या हैं?
हाँ, अब लोकतंत्र तो कहाँ, अब तो जो मतलब जीत गया, सत्ता में काबिज हो गया, वो जो उसके विरोधी है उनको कुचलना चाहता है, उनको टॉर्चर करना चाहता है हर तरह से।
अब ये राजनीति में स्वच्छ राजनीति थोड़ी है।
जी।
सही बात है सर।
आज मैं ने चुनाव लड़ा, मेरे सामने भी तो चुनाव लड़ा,
जी, बिल्कुल सही।
सही बात है।
उसके साथ भी तो लोग होंगे। ऐसा तो नहीं है मैंने चुनाव लड़ा तो जीता जीता इसका मतलब सारे ही मेरे साथ थे, सारे तो मेरे साथ थे। उसके साथ जितने लोग थे, जितने वोट उनको मिले हैं, अब मैं अगर ये सोचूं कि उनको एज वो तहस नहस कर दूं,
हम्म।
बिल्कुल।
ये स्वच्छ राजनीति नहीं है। और मैंने कभी ऐसा सोचा भी नहीं। मेरे पास काम से कोई भी आदमी है, वोट दिया चाहे नहीं दिया, और वोट देता है वो नेक्स्ट चुनाव में नाराज हो जाता है, नहीं देता है। और जिसने नहीं दिया वो खुश हो जाता है, अगर नहीं देने के बावजूद अगर काम करते हैं तो सारे तो नहीं, लेकिन उसमें कुछ न कुछ तो राजी होता ही है कि अपन ने तो इनकी मदद नहीं की चुनाव में, फिर भी इसने अपना काम कर दिया, तो वो जुड़ जाता है। ऐसे ही तो चलता है राजनीति।
सही बात।
मेरा Gudamalani में एक बार Rajasthan में दो सौ सीटों में हाईएस्ट वोटों से भी जीता था 98 के अंदर।
अच्छा।
और फिर बाद में बीच में मैं एक बार हारा तो हारा भी मैं तैंतीस हज़ार से, लोग तो वही थे, कोई नए थोड़े आए। और फिर तैंतीस हज़ार जीतने के बाद फिर मैं तेरह हज़ार से जीत गया। तो इसलिए ये नहीं समझना चाहिए कि एक बार किसी ने मेरे को वोट नहीं दिया तो वो हमारा दुश्मन है या उसको कुचलो, कुचलने से कोई साथ में नहीं आएगा। उसका दिल जीतने की कोशिश करो, अगर दिल जीत लिया तो पिछली बार नहीं दिया इस बार दे देगा वोट। और ऐसे देते हैं हमारे यहाँ तो, जो पिछली बार नहीं देते हैं इस बार देते हैं, और इस बार दिए वो नाराज हो जाते हैं, कुछ न कुछ चाहे कितना ही करो तो वो दूसरे सामने वाले को वोट दे देते
परिवार है जिसमें लोग मनमुटाव होता रहे।
हाँ, परिवार है, होता रहता है ये तो, राजी नाराज कोशिश करते हैं सबको राजी करने की, पर सब राजी हो नहीं पाते।
सर हमारे इस पॉडकास्ट में एक रैपिड फायर का वो है, तो हम आपसे कुछ सवाल पूछेंगे, एक आप सिंपल सा आंसर, एक कोई आंसर आप अगर दे सके तो। जयपुर या Barmer अच्छा लगता है आपको?
जयपुर या Barmer?
क्या अच्छा लगता है आपको, Barmer या जयपुर?
नहीं, Barmer, Barmer अच्छा लगता है। Barmer के तो हम जाए जन्मे हैं, वहाँ पढ़े हैं, पढ़े हैं, वहाँ बड़े हुए हैं। Barmer तो हमारा है ही।
जी।
जी जी।
अब जयपुर तो हम विधायक हैं, इसलिए हमको यार मजबूरी से रहना पड़ता है।
<laughs>
यहाँ अपने जो भी कर्तव्य जयपुर से निभाने पड़ते हैं वो यहाँ रहना पड़ता है। बाकी Barmer जयपुर में तो जयपुर से तो हमारा वैसा कोई ताल्लुक ही नहीं, विधायक की वजह से यहाँ रहना पड़ता है।
जी।
कोई पसंदीदा फिल्म आपकी?
फिल्म तो राम तेरी गंगा मैली, ये मेरे को थोड़ी ठीक लगी, अच्छी लगी।
अच्छा। और संगीत कौन सा पसंद है सर आपको?
संगीत में मैं ज़्यादा रुचि है नहीं।
अच्छा।
अच्छा, पर Barmer में तो सर लोग संगीत और वो सब है।
हाँ, वहाँ के लोग लो, हाँ, लोकल तो है ही, लोकल तो गीत है। हाँ, रामदेव जी के भजन है, बहुत अच्छे भजन।
अरे वाह!
अच्छा, रामदेव जी के भजन।
हाँ,
वाह!
हाँ।
बहुत प्रसिद्ध देवता है रामदेव जी, उनके भजन।
पसंदीदा खाना क्या है सर आपका?
खाना तो बाजरे की रोटी और कड्डी, यही मेरा खाना है पसंदीदा। और पढ़ता था तब मैं खुद हाथ से बनाता था, अब तो मेरे को टाइम मिलता नहीं, कभी कभार अगर मान लो कोई है ही नहीं, मैं अकेला ही हूँ तो हाथ से बना लेता हूँ, सब्जी बना लेता हूँ, रोटी, हाँ बाजरी रोटी मैं बना लेता हूँ।
हाँ हाँ। तो प्रॉपर वो जैसे हाथ से ऐसे करके।
आराम से।
कभी
गेहूं की बना लेता हूँ, बाजरे की बना लेता हूँ।
कभी जैसे
ज़्यादा बाजरी खाना पसंद, क्यों शुरू में बचपन का जो खाना होता है ना वही अच्छा लगता है। बचपन में ही बाजरी खाते थे हम, गेहूँ नहीं खाते।
कभी ऐसे हमारा, क्योंकि हम तो अब जयपुर शहर में रहते हैं, तो कभी हमारा मन हो बाजरे की रोटी और कढ़ी खाने का, तो हम आपके पास आए।
खिलाएंगे आपको, हाँ बिल्कुल हम आपको खिलाएंगे।
<laughs> जी।
आपको तो मैं खुद हाथ से बढ़ा के आपको खिला सकता हूँ। हाँ
अरे sir thank you
सौभाग्य है।
नहीं नहीं, वो अब अभी भी बना दो, टाइम नहीं मिलता।
very much sir.
मेरे सारा काम किया हुआ है, खेती का सारा काम किया हुआ है आज से। अब टाइम नहीं मिलता अलग बात है, बाकी इस खेती का है, मवेशी का है, ये खाना बनाने का है, सब। मैं तो किसान का बेटा हूँ, इसलिए किसान परिवार से आज भी मेरे पीछे परिवार है, वो साधारण परिवार है। ये तो ठीक है, थोड़ा पढ़ाई करने का मौका मिल गया, फिर ये राजनीति में एक संयोगवश, हमारा कोई पीछे बैकग्राउंड तो है नहीं,
जी सर जी।
जी।
संयोगवश इस राजनीति में आगे आगे तो चलते चलते रहे। काफ़ी लंबा समय तक हमने इसमें राजनीति में रहते हुए जनता की सेवा करने की कोशिश की। अब कितनी कर पाया कितनी नहीं पाया वो मैं नहीं कर सकता। Gudamalani की जनता का मेरे ऊपर बहुत ऋण है, उस ऋण को मैं चुका नहीं सकता, ना तो चुका पाया ना कभी चुका पाऊंगा। आज मेरे जैसे साधारण आदमी को अगर छह बार एमएलए बना दे, इससे ज़्यादा बड़ी बात क्या हो सकती। मैं कोई बड़ा आदमी तो हूँ नहीं, मैं तो एक बहुत साधारण एक किसान मजदूर समझ लो, उस परिवार का आदमी, और छह बार एमएलए बना दिया। और पार्टी ने भी अच्छे अच्छे पदों पे मुझे से मौका दिया, जिम्मेदारी दी। तो और जितनी जिम्मेदारी दी उस जिम्मेदारी को निभाने की कोशिश की है। और जनता को पता, पार्टी को पता, मेरे कहने से कुछ है नहीं।
अच्छा, ये सवाल हम सबसे पूछते हैं जितने भी लोगों से हमने ये पॉडकास्ट किया है कि राजनीति में आपका सबसे अच्छा साथी या मित्र कौन है?
राजनीति में मैंने कहा ना, साथी मित्र मेरे तो गुरु ही समझो, परशुराम जी मदेना थे, शीशराम जी थे, वो तो चले गए। अब पायलट साहब जो है उनके साथ मैं हूँ। तो वो वैसे अभी इस बार मंत्री बनने का भी मौका आया तो उन्होंने हाईकमान से कहा, बनाया तो हाईकमान ने, बनाने वाला तो मुख्यमंत्री हो, मंत्री हो, टिकटें हो, सब हाईकमान के हाथ में ही है। लेकिन हाईकमान तक भी कोई बात पहुंचाने वाला तो हो ना, तब जाकर के हाईकमान को पता लगे, यूं हाईकमान को क्या पता लगे है? तो इसलिए, और मैं क्या, लोग भी उनको चाहते हैं, लोग, मेरा तो ऐसा सोचना है कि भाई जब लोग चाहते हैं उसको हम भी चाह, हमें भी चाहना चाहिए।
बिल्कुल सर बिल्कुल।
सर, आप जैसे कि वन मंत्री भी हैं, तो Rajasthan में आपकी पसंदीदा जगह कौन सी है, चाहे ऐसे घूमने के लिए या फिर जहाँ जाना आपको पसंद?
रण Ranthambore,
Ranthambore.
हाँ, बिल्कुल सर।
जी। जी।
Ranthambore अच्छी जगह है, वो घूमने खूब पर्यटक आते हैं। मैं भी गया हूँ और वहाँ टाइगर वगैरह दिखते हैं खूब अच्छा से, जब भी गया हूँ मेरे को तो दिखे, और लोग भी वहाँ घूमने खूब जाते हैं।
और कोई काम के लिए मेरे पास लोग ज़्यादा अप्रोच करते हैं नहीं करते, इसके लिए बहुत सिफारिशें आती
अच्छा, फ़ोन फ़ोन आते हैं आपके पास?
हाँ, बहुत सिफारिशें आती है, कैसा हमें वहाँ जाना है, देखना है, थोड़ा सा आप हमारे कह दीजिए। तो मिलने वाले भाई ठीक है, देखना है, बाकी टिकटें वगैरह जो भी है वो ये अपना ये करेंगे, थोड़ा इनको वहाँ अटेंड कर लेना।
क- राहुल जी ने अभी हाल ही में कार्यकर्ता रैली में, क्योंकि वो कार्यकर्ताओं को बब्बर शेर कहते हैं, तो उन्होंने कहा उनको Ranthambore जाना बहुत पसंद है मेरे ख्याल में, तो उन्होंने कहा कि वहाँ जब जाते हैं तो चार पाँच घंटे आप इंतजार करें तो एक बाघ दिखता है, लेकिन आज इस सभा में इतने सारे बब्बर शेर मुझे एक साथ देखने को मिले, उसकी खुशी हुई है।
हाँ।
उन्होंने भी Ranthambore के बारे में ये बात बोली।
हम्म, हम्म।
हाँ तो है, रण तो वो तो पर्यटक स्थल Rajasthan में तो नंबर वन है।
सर, हम अंतिम छोर पे हमारे पॉडकास्ट के आ गए हैं। अ, जो युवा सर इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं और जो राजनीति करना चाहते हैं या सोशल लाइफ में आना चाहते हैं, उनका आपका क्या संदेश है सर? क्या उनको आप सलाह देना चाहेंगे, संदेश देना?
मैं तो यही कहना चाहता हूँ युवाओं को, मैंने तो यहाँ भी पार्टी के अंदर भी जिस जिसने भी मुझसे पूछा, मैंने उनसे यही कहा, युवाओं को, नए लोगों को टिकटें दी जाए, उनको मौका दिया जाए, वो बेहतर काम, हमसे बेहतर काम कर सकते हैं। हमारा ये सोचना, हमारा अनुभव है, लेकिन आखिर तो हमारी एक सीमा है ना, नए लोगों को लाना पड़ेगा ना। टिकटें भी उनको, आप युवाओं को ज़्यादा टिकटें दोगे तो ज़्यादा जीत के आएंगे।
जी।
जी।
और नए लोगों को, जो मौजूदा एमएलए है उनसे तो लोग नाराज़ हो जाते हैं, खुश कर नहीं पाते। अच्छा काम करने के बावजूद भी लोग नाराज़ होते थे, लोग चेंज चाहते हैं। तो नए युवा जो एक्टिव है उसको टिकट दो तो वो जीत के भी आएगा, पार्टी को भी मजबूती देगा, जनता के भी अच्छी सेवा करेगा। मेरी तो ऐसी सोच है।
जी।
जी सर।
युवाओं का है, महिलाओं का है, महिलाओं को भी देना चाहिए। ये अभी जो विधेयक लाए, दस कब लागू होगा इसका पता ही नहीं है। जनगणना होगी, कब जनगणना होगी कोई किसी को कुछ पता नहीं। डिलिमिटेशन कब डिलिमिटेशन होगा इसका भी कोई पता नहीं है। जनगणना का पता नहीं, डिलिमिटेशन का पता नहीं, और आरक्षण का पता कहाँ से होगा?
<laughs> जी। जी।
उसके बाद होगा। तो पहले तो जनगणना होगी, फिर डिलिमिटेशन होगा, फिर आरक्षण महिलाओं की बात होगी। तो ये एक सपना दिखाया है, खाली सपना है, सपने के अलावा मुझे तो कुछ नहीं लगता इसमें। जनगणना तो 2021 की हो जानी चाहिए थी, भारत सरकार के हाथ में है ना जनगणना का काम, स्टेट्स के हाथ में तो है नहीं। अभी तक उन्होंने जनगणना का काम शुरू ही नहीं किया। कब जनगणना का काम शुरू करेंगे, फिर शुरू करने के बाद में वो पूरा काम कंप्लीट होगा, फिर उसको पब्लिश करना, कब पब्लिश करेंगे, करेंगे नहीं। जनगणना करा के भी कई बार कई वर्षों तक पब्लिश नहीं करते, जब तक पब्लिश ही नहीं होगी तो डिलिमिटेशन कहाँ से होगा, फिर पब्लिश हो जाएगी, फिर उसके बाद में डिलिमिटेशन का होगा, डिलिमिटेशन में कितना टाइम लगेगा। कोई अभी जैसे लोग कहते हैं उनतीस में लागू हो जाए, मुझे डाउट है उनतीस में भी लागू होगा। अब मेरे को नहीं लगता ये उनतीस में ही लागू करेंगे।
ये कब करेंगे इसका कोई पता नहीं। ये तो एक महिलाओं को प्रभावित करने के लिए, लेकिन मेरे को तो लगता है ये इनके दाव उल्टा पड़ेगा। हाँ, महिलाएं तो एक दिन तो बहुत खुश हुई जिस दिन अखबार में आया कि महिलाओं का तैंतीस परसेंट आरक्षण हो रहा लोकसभा और विधानसभा में। मेरे महिलाओं से मैंने बातचीत की, महिला बड़ी खुश हुई कि अब तो हम भी लड़ेंगे चुनाव, तैंतीस परसेंट तो हमारा भी नंबर लग सकता है।
जी जी।
और फिर वो दूसरे दिन सुना कि ये तो जनगणना फिर परिसीमन फिर उसके बाद में लागू हुआ, वो महिलाओं के मायूस हो गई। हाँ, एकदम ऐसा हुआ जैसे कोई एम एल ए सीट चली गई हाथ से।
जी सर जी।
लेकिन आपने सर बिना रिजर्व सीट के जो आपकी धर्मपत्नी है वो इतनी बार जीतती रही, तो अब बिना रिजर्व सीटों पर ही महिलाओं को काम चलाना पड़ेगा जब तक।
बिना रिजर्व सीटों पे महिलाओं को, वैसे पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को टिकटें देनी चाहिए, कोई भी पार्टी हो, बिना आरक्षण के भी दे सकते हैं, लेकिन आरक्षित हो जाती है तो फिर पुरुष का वश नहीं चलता है। नहीं तो जब तक पुरुष का वश चलता है तो फिर वो महिला को मौका देता नहीं है, वो अपनी पत्नी को भी नहीं देता। तो ये तो राजनीति में है। अब आप कह रहे हो वो भी तो पंचायत राज जो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक पास किया था हमारी सरकार ने केंद्र में,
Rajiv Gandhi जी के टाइम पे शायद ये।
Rajiv Gandhi जी के टाइम में तो इन्होंने पास होना नहीं दिया, बीजेपी वालों ने वो एक वोट से रह गया था। फिर नरसिम्हा राव जी के कार्यकाल में ये पास हुआ था। उसके बाद में ये 95 में चुनाव हुए थे पहली बार पंचायत राज और नगर परिषद। तब वो ये मेरे में अगर वो आरक्षण नहीं होता महिलाओं का तो उससे पहले तो हमारे Barmer जिले में एक भी महिला सरपंच नहीं थी, एक भी। और उसके बाद में जनरल सीट पे आ रही ना, और हमेशा तो महिला छह बारी महिला की सीट थोड़ी रही,
जी।
अच्छा।
जनरल पे आ गई,
जी।
हाँ।
जनरल पे बना देते महिला को। तो ये महिलाओं को पंचायत राज और नगर निकायों में तो पूरा प्रतिनिधित्व मिला है। यहाँ Rajasthan में तो पचास परसेंट कर दिया,
हम्म।
जी।
लेकिन ये लोकसभा और विधानसभा में नहीं किया अभी तक, करना चाहिए इनको। पर ये अभी किया, ये तो खाली दिखावा ही है, दिखावा अगला मेरे को तो कुछ इसमें दम नहीं लग रहा
हेमाराम जी, आपने अपने इतने लंबे राजनीतिक और सामाजिक जीवन के जो अनुभव हैं हमसे साझा किए और हमें इस, इस चर्चा में शामिल करके समृद्ध किया, इसके लिए बहुत बहुत आभार।
बहुत धन्यवाद सर।
है। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरी बातों को सुना और आपने मेरे से सवाल जवाब किए, जो हो सका आपके सवालों के जवाब दिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद सर।